हेलो फ्रेंड्स, romanchak tathya में आज आप सबको भारत के सबसे पहले five star hotel Taj Mahal Palace के बारे में बताने जा रहे हैं। ताज होटल की स्थापना प्रसिद्ध भारतीय उद्योगपति जमशेदजी टाटा ने उन्नीस सौ तीन में की थी। इसके निर्माण के पीछे एक कहानी ये है कि जमशेदजी टाटा को एक अंग्रेजी होटल में प्रवेश से मना कर दिया गया था क्योंकि वह भारतीय थे। इस घटना ने उन्हें प्रेरित किया कि वह भारतीयों के लिए एक ऐसा होटल बनाएं जो किसी भी अंतर्राष्ट्रीय होटल से कम ना हो। ताजमहल होटल का निर्माण अठारह सौ अंठानवे में शुरू हुआ और इसे सोलह दिसंबर उन्नीस सौ तीन को पहली बार खोला गया। इस होटल को बनने में करीब चौदह साल लगे थे और ये न केवल भारत का बल्कि एशिया का भी सबसे पहला फाइव स्टार होटल माना जाता है। Taj Mahal palace Hotel अपने समय से काफ़ी आगे था। इसमें पश्चिमी सुविधाओं के साथ साथ भारतीय कला और संस्कृति की झलक भी मिलती है। लेखक हरीश भट्ट पेंगुइन से प्रकाशित अपनी किताब टाटा स्टोरीज में लिखते हैं कि जमशेदजी टाटा के दिमाग में बॉम्बे में भव्य होटल बनाने का आइडिया यूं ही नहीं आया था, बल्कि इसके पीछे एक कहानी और बदले की आग थी। उन दिनों में बॉम्बे के काला घोड़ा इलाके में स्थित वाटसन्स होटल सबसे नामी हुआ करता था, लेकिन वहाँ सिर्फ यूरोप के लोगों को प्रवेश मिलता था। एक बार जमशेदजी टाटा वहाँ पहुँचे तो उन्हें यूरोपियन ना होने के चलते एंट्री नहीं मिली। ये बात उनके दिल में बैठ गई। इसके अलावा उन दिनों बॉम्बे में एक भी ऐसा होटल नहीं था जो यूरोप या पश्चिमी देशों का मुकाबला कर सके। भट्ट लिखते हैं कि जमशेदजी टाटा अक्सर अमेरिका, यूरोप और पश्चिमी देशों की यात्रा किया करते थे और उन्होंने वहाँ होटल और दूसरी सुविधाओं को देखा था। साल अठारह सौ पैंसठ में सैटरडे रिव्यू में एक लेख छपा जिसमें लिखा गया था कि बॉम्बे को अपने नाम के अनुरूप अच्छा होटल कब मिलेगा। ये बात भी टाटा के दिल को लग गई थी। जमशेदजी टाटा ताज होटल के लिए सामान खरीदने दुनिया के कोने-कोने तक गए। लंदन से लेकर बर्लिन तक के बाजार खंगाल डाले। ताज होटल भारत का ऐसा पहला होटल था जहां कमरों को ठंडा रखने के कार्बन डाइऑक्साइड बर्फ निर्माण संयंत्र लगाया गया था। होटल के लिए लिफ्ट जर्मनी से मंगाई गई थी और पंखे अमेरिका से आए थे। हॉल के बॉलरूम में लगाने के लिए खंभे पेरिस से आए थे। उन दिनों ताज होटल की कुल लागत छब्बीस लाख रुपए तक पहुंच गई थी। आखिरकार साल उन्नीस सौ तीन में जब ताज होटल खोला गया तब इसके कमरे का किराया छः रुपये प्रतिदिन रखा गया था। Taj mahal palace Hotel की वास्तुकला हिंदू, सारसेनिक, इस्लामी और यूरोपीय शैलियों का मिश्रण है। इसका गुंबद होटल का एक प्रमुख प्रतीक है और भारतीय वास्तुकला का उत्कृष्ट उदाहरण है। होटल के अंदर की सजावट भी उतनी ही भव्य और आकर्षक है, जिसमें इटली के संगमरमर, बेल्जियम के क्रिस्टल झूमर और हाथ से बने कालीनों का उपयोग किया गया है।
ताज होटल ने ब्रिटिश शासन के दौरान कई महत्वपूर्ण राजनीतिक और सांस्कृतिक कार्यक्रमों की मेज़बानी की। यह होटल भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के कई नेताओं का पसंदीदा स्थान रहा है। स्वतंत्रता के बाद ताज होटल ने न केवल अपने सेवा मानकों को ऊंचा बनाए रखा, बल्कि इसे भारत के एक प्रतिष्ठित प्रतीक के रूप में भी स्थापित किया। इसके बाद से यह होटल भारतीय आतिथ्य का प्रतीक बन गया है। छब्बीस नवंबर दो हज़ार आठ को ताज होटल पर आतंकवादी हमला हुआ, जिसे छब्बीस ग्यारह हमले के रूप में जाना जाता है। इस हमले में कई जानें गईं और होटल को भी भारी नुकसान हुआ। हालांकि इसके बाद ताज होटल ने तेजी से पुनर्निर्माण किया और सुरक्षा के उच्चतम मानकों के साथ फिर से खुला। यह घटना ताज होटल की असाधारण मजबूती और समर्पण का प्रतीक बनी। ताजमहल पैलेस न केवल एक होटल है, बल्कि यह भारतीय आतिथ्य की उत्कृष्टता, समृद्ध विरासत और सामर्थ्य का प्रतीक भी है। यह होटल न केवल व्यापारिक यात्रियों बल्कि पर्यटकों, राजनेताओं और मशहूर हस्तियों के लिए भी आकर्षण का केंद्र है। ताजमहल पैलेस होटल, जिसे आमतौर पर Taj hotel mumbai कहा जाता है, भारत के सबसे प्रसिद्ध और ऐतिहासिक होटलों में से एक है।